बहुत बार सुनते हैं ना हम लोग कि English is a funny language. Yes, that is absolutely right. English is a really a funny language. Why? Because there are so many rule and regulations about the pronunciation of the words, है ना। कुछ ऐसे लेटर्स होते हैं जो हम पढ़ते कुछ और है, लेकिन जब हम उनको प्रोनाउंस करते हैं एक पूरे वर्ड में तो वो साइलेंट हो जाते हैं। भाई ऐसा क्या रूल है जो वो साइलेंट हो जाते हैं और उनको बोलने वाला पागल से लगने लग जाता है कि अरे वर्ड क्या था और हमने प्रोनाउंस क्या कर दिया। तो बहुत बार ऐसे एम्बेरसिंग सिचुएशन को फेस करना पड़ जाता है just because of the wrong pronunciation. अगर आपके साथ में भी वही प्रॉब्लम है तो कुछ हद तक आपकी ये प्रॉब्लम इस वीडियो में एंड होने वाली है, बिकॉज आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं ऐसे लेटर्स जो किसी दूसरे लेटर्स के आ जाने की वजह से या तो वो उसके पहले आ जाते हैं या फिर वो उसके बाद में आते हैं और उनकी वजह से वो साइलेंट हो जाते हैं। तो आज हम ऐसे ही लेटर्स को करने वाले हैं। Hello everyone, I am Aarti, welcome to my YouTube channel Aarti English classes. अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की video that is related to some grammar rules that is silent words. Okay, देखिए फर्स्ट रूल है K always remain silent before N. इसका मतलब है कि जब भी कभी एन से पहले के आ जाएगा तो वो हमेशा साइलेंट होगा। ये सारे फैक्ट्स हैं, ये एक्चुअली ये आपको अपने माइंड में सेट करने ही पड़ेंगे। अ, इनका कोई ऐसा रूल नहीं है कि भाई आप ऑटोमेटिकली कर जाओगे। You have to keep these rules in your mind at the time of pronunciation and reading. तो क्या होता है कि जब भी के एन से पहले आ जाता है तो के साइलेंट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल नॉलेज है ना, बहुत बार मैंने बच्चों को पढ़ते हुए देखा वो इसको नॉलेज भी बोल देते हैं, है ना। तो अब, अब आज के बाद उसको नॉलेज मत बोलिएगा, नॉलेज आप उसको रीड आउट कीजिएगा। सेकंड नो, इसको भी मैंने बहुत बार बच्चों से कहते हुए सुना है, नो बोलते हैं वो उसको, बट नहीं, बिकॉज यहाँ एन से पहले के आया है, अगर एन से पहले के आ जाता है तो के साइलेंट हो जाता है, तो the pronunciation is no. Next night, K N I G S T night, right. Knock, knock करना, राइट। नाइफ, नाइफ तो हमारी डेली लाइफ में यूज़ होने वाला है, मैंने बच्चों को कहते हुए सुना नाइफ नाइफ बोलते रहते हो, तो आज के बाद नाइफ मत बोलिएगा, दैट इज नाइफ, बिकॉज अगर एन से पहले के आ जाएगा तो वो साइलेंट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट रूल देखते हैं। G remains silent before N, अगर एन से पहले जी आ जाता है तो जी साइलेंट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल डिजाइन, अब देखिए D E S I G N, तो जी एन, तो डिजाइन, जी साइलेंट हो गया, एन की प्रोनाउंसिएशन आ रहा है। Design, sign, rain, foreign, assign, right, इस तरीके से। तो यानी कि अगर एन से पहले जी आता है तो जी साइलेंट हो जाता है। Next, D remain silent before G, अगर जी से पहले डी आ जाता है तो डी साइलेंट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल ब्रिज, देखिए B R I D G E, तो ब्रिज, जी ब्रिज, तो डी साइलेंट है और जी की हमें साउंड आ रही है, तो ये हो जाएगा ब्रिज, जज, नॉलेज, एज, हेज, राइट। तो इस तरीके से हमने ये रूल देखा कि अगर जी से पहले डी आ जाएगा तो वहां पे डी साइलेंट हो जाएगा। नेक्स्ट रूल देखिए, एच रिमेन साइलेंट बिफोर, ये तो बिल्कुल कॉमन है, हम बहुत बार डेली लाइफ में बहुत बार सुनते भी हैं, देखते भी हैं, पढ़ते भी हैं। ऑनेस्ट, अब ये बहुत से बच्चे, अ, मैंने सुना है होनेस्ट बोलते हैं, होनेस्ट, जबकि ये गलत प्रोनाउंसिएशन है, वो होता है ओनेस्ट। क्यों? बिकॉज ओ से पहले एच आया हुआ है तो एच साइलेंट हो जाएगा। फर्स्ट वर्ड देखिए ओनर, होर्नर नहीं ओनर, ओनेस्ट, होनेस्ट नहीं ओनेस्ट। इसको भी बच्चे मैंने पढ़ा सुना है, वो कहते हैं हवर, हवर नहीं होता है, अवर होता है, अवर, राइट। तो इस तरीके से ये कुछ रूल है। बस आज की वीडियो में इतने ही। आगे मैं एक और वीडियो बनाऊंगी, उसमें भी और सारे फैक्ट्स लेकर आऊंगी, जहाँ पे कुछ और वर्ड्स हम ऐसे देखेंगे जहाँ पे लेटर साइलेंट हो जाता है just because of other letter. तो आई थिंक ये समझ में आया होगा आपको। Thanks for watching the video and keep learning.